जेड प्लांट खूबसूरत और आकर्षित होने के साथ ही साथ घर में कई स्पिरिचुअल फ़ायदे के लिए भी जाना जाता है। वास्तु शास्त्र के अनुसार क्रसुला के पौधे को जेड प्लांट इंग्लिश में कहते हैं और इसको घर में लगाने से घर में सुख शांति बनी रहती है। इसके साथ ही साथ इसका उपयोग आयुर्वेदिक दवाइयों में भी किया जाता है। क्रुसुला प्लांट के फ़ायदे आज मैं आपको बताने जा रही हूँ थोड़े से, तो मेरी इस वीडियो को आप अंत तक ज़रूर देखिएगा। तो हम बिना देर किए अपने वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, जिस तरह से लोग मन, मनी प्लांट को घर का प्रतीक मानते हैं, ठीक इसी तरह से जेड प्लांट को भी लोग धन के प्रतीक की तरह अपने घरों में लगाते हैं। इस पौधे को घर में लगाना शुभ माना जाता है। इसके ऊपर बसंत ऋतु में फूल खिलते हैं, जिनका आकार छोटा होता और ये इसके फूल सफ़ेद और गुलाबी रंग के पौधे पर खिलते हैं। इस पौधे की पत्तियाँ मज़बूत होती हैं, जो कि चूने पर रगड़ की तरह लगती है। अगर आप उसको टच करोगे तो वो आपको ऐसे बिल्कुल कड़ी कड़ी रबर की जैसे लगती है। और ये इसलिए होता है क्योंकि दोस्तों इसके अंदर बहुत क्वांटिटी में पानी होता है। ये हाथ से छूने पर आसानी से नहीं टूटती है। जेड प्लांट का यूज़ बॉन्साई बनाने के लिए भी किया जाता है। अगर आपको बॉन्साई प्लांट पसंद है तो आप इससे एक अच्छा सा बॉन्साई तैयार कर सकते हैं। जेड प्लांट को घर में लगाने से घर में धन की वृद्धि होती है। फेंगशुई वास्तुशास्त्र के अनुसार अगर देखा जाए तो जेड प्लांट घर में सकारात्मक ऊर्जा प्रदान करता है और आपके घर की सारी नकारात्मक ऊर्जा और वास्तु दोषों को भी दूर कर देता है। इससे घर का वातावरण स्वस्थ रहता है, जिसकी वजह से बीमारियाँ कम होती है और ये व्यक्ति की उत्पादकता का लगभग टेन प्रतिशत तक बढ़ा देता है। जेड प्लांट को घर में लगाने से पति पत्नी के बीच में जो रिश्ते होते हैं वो मज़बूत होते हैं और इस पौधे पर जब फूल खिलते हैं तो ये बहुत ही सकारात्मक ऊर्जा प्रदान करते हैं, जिससे कि प्रेम भाव बना रहता है। ये चमत्कारी पौधा आपके घर में सुख शांति लाता है। घर में पति पत्नी के बीच रिश्ते तो ये मजबूती करता है, बल्कि साथ में ये हमारे स्ट्रेस लेवल को भी को भी बढ़ाता है और सकारात्मक ऊर्जा जिससे कि हमारे अंदर बनी रहती है। अब मैं आपको ये बताऊँगी कि ये जो जेड प्लांट यानी कि क्रुसुला प्लांट है, इसको किस दिशा में लगाना चाहिए। तो अगर हम फेंगशुई के अनुसार देखा जाए तो कहा जाता है कि क्रुसुला का पौधा को घर के मुख्य द्वार के दाहिनी दिशा में लगाना चाहिए। इसके अलावा आप इसको एक ऐसी जगह पर भी रख सकते हैं जहाँ घर के अंदर दाहिनी दिशा में सूरज की रोशनी आती हो। इससे पौधा हमेशा हरा भरा रहता है और हमेशा घर में सकारात्मक ऊर्जा बनाए रखता है।
अब दोस्तों सवाल ये उठता है कि हमें क्रुसुला का पौधा लगाते समय किन किन बातों का ध्यान रखना चाहिए। तो जेड प्लांट की कटिंग लगाने के लिए आपको सबसे पहले पौधे से लगभग तीन से चार इंच लंबी कुछ कटिंग को काटना है। कटिंग को किसी ऐसी शाखा से काटें जो कि थोड़ी पुरानी हो। अगर आप कोई नई या हरी शाखा से कटिंग लेते हैं तो वे बहुत कम चांसेस होते हैं कि ये ग्रो करे। इसके बाद आपको मिट्टी का मिश्रण तैयार करना है। इसके लिए आपको बागीचे या खेत की सामान्य मिट्टी और नदी की रेत दोनों को अच्छी तरह से मिक्सअप करना है और इसमें किसी भी प्रकार की खाद का उपयोग ना करें, इससे पौधा खराब हो सकता है। इस मिट्टी को आप किसी भी गमले में भर दें और जिस गमले में या फिर अन्य किसी जगह पे आप इसको पौधा लगाने जा रहे हैं, उसमें जो गमला है उसके नीचे छेद होना बहुत ज़रूरी है, जिससे कि ज़्यादा पानी होने पे वह अपने आप ही निकल जाए। मिट्टी के गमले में भरने के बाद उसे अच्छी तरह से पानी से भर दें। जब मिट्टी से पानी हल्का सूख जाए तो इसमें कुछ कुछ दूरी पर किसी भी लकड़ी की सहायता से छोटी छोटी छेद कर कुछ दूरी पर करें। इसके बाद आपको अपने जेड प्लांट की कलम को रूटिंग हार्मोन पाउडर में नीचे से कम से कम एक इंच हिस्से को डुबाना है। इसके लिए आप एक कटोरे में थोड़ा सा पानी लेकर उसमें रूटिंग हार्मोन पाउडर एक घोल आता है घोल को करके उसमें जेड प्लांट की कटिंग को डुबोकर गमले में बनाए गए छेद में लगा दें। अब आपको क्या करना है कि आपको गमले में किसी भी तरह की फंगीसाइड पाउडर के घोल को डालना है, क्योंकि जेड के पौधे को फंगस लगने का बहुत ज़्यादा खतरा होता है। इसके बाद आप अपने गमले में इसको ऐसी जगह पर रखें जहाँ पे हल्की धूप आती हो और हमेशा तीन से चार दिन बाद पानी की हल्की छिड़काव करते रहे। इसमें दोस्तों इस बात का बहुत ध्यान रखिए कि ज़्यादा पानी नहीं डालना है और डेली पानी नहीं डालना है, क्योंकि ये ऑलरेडी इसके पत्तियों में बहुत तादाद में पानी होता है और, और हमको इतना पानी डालना है कि इसमें गमले में हमेशा नमी बनी रहे। आपके द्वारा लगाई गई सभी जेड प्लांट कटिंग लगभग एक महीने में जड़ पकड़ लेगी। इसके बाद आप उन्हें उन्हें अलग अलग गमलों में लगा सकते हैं। अब दोस्तों ये बात है कि हमने प्लांटेशन तो कर दिया, अब हम इसकी केयर कैसे करेंगे? तो इसके लिए हमें क्या करना है, बहुत ही आसान तरीका है। आपको सिर्फ कुछ चीज़ों का ध्यान रखना है, जैसे कि सबसे पहले आपको अपने जेड प्लांट को हल्की धूप की रोशनी में रखना है। अगर आपने अपने पौधे को इंडोर में किसी ऐसी जगह पर रखा है जहाँ पर धूप बहुत कम आती है, तो उसको आपको उसे किसी ऐसी जगह पर रखना चाहिए जहाँ दिन में लगभग छः से सात घंटे की अच्छी धूप आती हो। अगर आप अपने जेड प्लांट को आउटडोर में रखना चाहते हैं तो और भी ज़्यादा अच्छा है। जेड प्लांट आमतौर पर समर सीजन में बहुत ज़्यादा फास्ट ग्रो करता है।
इसकी जो जेड प्लांट को हमेशा रेतीली मिट्टी में लगाएँ, यानी कि इसमें रेत की क्वांटिटी ज़्यादा रखें और मिट्टी की क्वांटिटी कम रखें। इस पौधे को ऐसी मिट्टी बहुत पसंद होती है जिसमें आप जब पानी में, ये पौधे में पानी डालेंगे तो पूरा पानी एक से दो मिनट में गमले के नीचे से निकल जाए, क्योंकि ज़्यादा पानी अगर पौधे में ठहर जाता है तो इससे पौधा बहुत जल्दी ख़राब हो जाता है। इस बात का दोस्तों आप बहुत ध्यान रखें कि जेड प्लांट को पानी की कितनी आवश्यकता होती है। इसके लिए आपके द्वारा लगाए गए पौधे की जगह पर निर्भर करता है। अगर आपने जेड प्लांट को इंडोर में रखा है जहाँ पर धूप बहुत ज़्यादा आती है तो ऐसे में आपको प्रत्येक प्रत्येक तीन दिन में से ज़्यादा में धूप इसको दिखानी है। तो ऐसे में आपको क्या करना है, तीन दिन के अंदर पौधे को पानी डालना चाहिए। और जेड प्लांट को रेनी सीजन यानी कि बरसात के दिनों में पानी की ज़्यादा आवश्यकता नहीं होती है। और अगर आप अपने जेड प्लांट या क्रुसुला प्लांट को ज़्यादा पानी लगाते हैं तो इससे पौधे की पत्तियाँ पीली पड़ने लगती है और ज़्यादा कम पानी देने से पत्तियाँ पतली होने लगती हैं, यानी कि उनके अंदर का जो वाटर प्रॉपर्टी है वो कम होने लगती है। तो इसको सही मात्रा में ही पानी का ध्यान दीजिए। विंटर सीजन में बहुत कम ग्रो करता है ये प्लांट दोस्तों। अगर बात की जाए जेड प्लांट की खाद कब और कितनी डालनी चाहिए तो हम आपको बता दें कि इस पौधे को ज़्यादा से खाद की आवश्यकता नहीं होती है। आप तीन महीने में एक बार एक मुट्ठी वर्मी कॉम्पोस्ट खाद पौधे में डाल सकते हैं। आपके जेड प्लांट में कीट पतंगे आ गए हैं तो इससे बचने के लिए नीम के तेल का दोस्तों स्प्रे करें, इससे पौधा स्वस्थ रहता है। दोस्तों मैं थोड़ा वास्तु के हिसाब से भी जेड प्लांट के कुछ उपाय बता देती हूँ। तो इसके लिए हमें क्या करना है कि ये जो हमारे जीवन में सुख शांति रहे, समृद्धि रहे, धन दौलत हर कोई चाहता है और व्यक्ति को अपनी मेहनत और कर्मों से ये प्राप्त होती है, इसमें कोई भी दो राय नहीं है। लेकिन बहुत से लोग काफ़ी प्रयास करते हैं, वो बहुत मेहनत करते हैं, लेकिन उनकी जीवन में आर्थिक तंगी और कर्ज लेने की स्थिति बनी ही रहती है। कई बार ऐसा होता है कि सूझबूझ के और फैसले पर भी हमारा निर्भर करता है। तो वास्तुशास्त्र और फेंगशुई में आर्थिक तंगी, कर्जे से मुक्ति, सुख शांति, धन समृद्धि, समृद्धि में वृद्धि के लिए कुछ उपाय बताए जाते हैं जो आपके लिए सहायक होते हैं। इसमें फेंगशुई में जेड प्लांट और क्रुसुला या इसको ओबाटा के पौधे के बारे में भी बताया गया है, जो एक प्रकार का ये मनी ट्री होता है। तो आज आप मैं आपको थोड़े से इसके वास्तु उपाय भी बता देती हूँ कि जैसे कि हमने आपको पहले ही बताया कि ये जो प्लांट होता है फेंगशुई में समृद्धि, सफलता और सौभाग्य का प्रतीक माना जाता है। ऐसा कहा जाता है कि इस पौधे को घर में लगाने से सकारात्मक ऊर्जा का तो संचार होता ही है, साथ ही साथ ये व्यक्ति के भाग्य को बेहतर करने में भी मदद करता है।
जेड प्लांट जो होता है एक प्रकार की सकारात्मक ऊर्जा ची एनर्जी को आकर्षित करता है। इस पौधे को घर के मुख्य द्वार के पास रखा जाता है। इसके बारे में एक कहावत है कि jade and the door pure न मोर, मतलब इसका अर्थ है कि जो लोग इसे अपने मुख्य द्वार पर रखते हैं वो आर्थिक तंगी से दूर हो जाती, तंगी उनके घर से दूर हो जाती है। जेड प्लांट जो होता है धन को चुंबक की तरह खींचता है और आकर्षित कर, कर करके उसकी ऊर्जा रखता है। ये एक प्रकार का सौभाग्यशाली पौधा माना जाता है। इस पौधे को लगाने से वित्तीय स्थिति बेहतरीन होती है। इसकी पत्तियां अंडाकार, मांसल और हरे रंग की होती है, जो प्रकृति की प्रगति का प्रतीक मानती है। इसकी पत्तियां छोटे सिक्कों की तरह दिखती है, धन और समृद्धि को आकर्षित करता है। इसे आप घर, दफ्तर, दुकान आदि के प्रवेश द्वार या दक्षिण पूर्व हिस्से में लगा सकते हैं। यह सफलता और समृद्धि में सहायक है। फेंगशुई में जेड प्लांट को friendship plant, money tree, lucky plant आदि नामों से जाना जाता है। इस पौधे के पास आने वाली ची एनर्जी घर के अंदर के वास्तु और फेंगशुई दोषों को तो दूर करने में सहायक होती है, साथ ही साथ ही हमारे सौभाग्य को भी यानी कि हमारी किस्मत को भी बढ़ाती है। जेड प्लांट को भूलकर भी शयन कक्ष में दोस्तों कभी न रखें, वरना आपकी नींद से जुड़ी समस्याएं हो सकती हैं। चूंकि ये पौधा धन का पौधा माना जाता है, पूर्व दिशा में रखने से इससे सेहत अच्छी होती है। अगर हम इसे पश्चिम दिशा में रखते हैं तो नए प्रोजेक्ट और चाइल्ड लक के लिए अच्छा माना जाता है। और अगर हम इसको दक्षिण पूर्व दिशा में रखते हैं तो ये धन का और संपत्ति में वृद्धि करता है।